A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से B L I S, M L I S या सी एल I S कर रहे हैं, कर चुके हैं। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में आप सभी को जो MLIS का जो लेक्चर सीरीज चल रहा है उसका हम अगला पार्ट लेके आए हैं, जिसमें हमने जो आपका प्रीवियस जो लेक्चर थे उसमें हमने B M L I one zero one का Block 1 हमने पूरा कंप्लीट करा दिया था। तो ये जो हमारा लेक्चर है आज का, इसमें हम 102 का ब्लॉक, Block 1 से UNIT 1 हम कवर कराएंगे, जो कि MLI 102 है, management of library and information centre. तो ये है 102, सा-, साइड बाय साइड दो, अ, लेके चलेंगे। एक बार ये वाला, अ, पूरा, अ, ब्लॉक ख़त्म हो जाएगा, फिर साथ में हम, अ, 101 का फिर से स्टार्ट करेंगे ब्लॉक सेकंड, फिर उसके बाद वाइस वर्सा। तो इस तरीके से आपका एक, एक साथ में दो दो आपके सब्जेक्ट चलेंगे, अ, ताकि जल्दी से आपका MLIS कंप्लीट हो जाए। और कुछ स्टूडेंट ने, blis के स्टूडेंट ने कमेंट किया था, जैसे कि हमने कल बोला था कि अगर blis के स्टूडेंट के किसी भी टॉपिक में, अ, दिक्कत आ रही हो तो उस पर आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो हमें कुछ कमेंट मिले थे, तो आज उससे रिलेटेड एक वीडियो डालेगा। हालांकि वो, अ, देखा जाए तो आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से, अ, जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उससे रिलेटेड भी बहुत इंपॉर्टेंट वो चैप्टर होने वाला है। तो आप लोग ज़रूर देखें, MLIS का स्टूडेंट भी देख ले, क्योंकि आपका जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होगा उसमें भी वो बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। UNIT 1 है one zero one, 102 का MLI concept and school of management thought. तो I hope आप लोगों को management से अवेयर होंगे। तो management क्या होता है, यहाँ पे लाइब्रेरी साइंस में उसका क्या रोल है, क्या theories है, बहुत सारी चीज़ें हैं इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। तो क्योंकि ये जो चैप्टर है ये बहुत ही लेंदी है, तो इस चैप्टर को हमने, इस यूनिट को हालांकि हमने दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। Part 1 आज अपलोड होगा और पार्ट जो सेकंड है वो कल अपलोड होगा। तो, अ, क्योंकि आपका डिटेलिंग में ज़्यादा हम कर रहे हैं तो इसीलिए थोड़ा, अ, चीज़ों को काफ़ी डेप्थ में जा रहे हैं। जो, जो इम्पोर्टेंट यूनिट है उसको हम ज़्यादा, अ, डेप्थ में कवर करेंगे और जो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से तो उसको हम आपको बता देंगे, आप लोग उसको, अ, उस तरीके से पढ़ लेना। तो क्योंकि, अ, आप लोग का एग्ज़ाम आने वाला है तो उसी पर्सपेक्टिव से अभी ये सारे लेक्चर चल रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो इसमें सबसे पहला होगा management होती क्या है, historical perspective, theories of management, class, classification of management theory, फिर क्लास, अ, classical management theory, जिसमें हम चार, अ, चीज़ें पढ़ेंगे: scientific management, administrative management, bureaucratic management and criticism on classical management theory. तो यहाँ तक हम आज कवर करेंगे और बाकी जो रहेगा यहाँ पे new classic theory, modern management theory और other school of thought style and बाकी सारी चीज़ें, ये सब हम कल के जो लेक्चर आएगा उसमें हम कवर कराएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, इसमें आज का जो हमारा लेक्चर है इसमें हम बेसिकली management से डील करेंगे। प्रिंसिपल, जैसे यहाँ पे देखिए, principle are given to the theory, जैसे management is a soft science और प्रैक्टिकल आर्ट। जो management क्या होता है, एक तरह से साइंस है, एक आर्ट है, एक कला है। How you manage the thing. अगर सिंपल से सिंपल अगर शब्दों में अगर मैं आपको बताऊं, फॉर एग्जांपल, जैसे कि आपको अगर कोई, जैसे आपके स्कूल में अगर कोई टीम वर्क मिलता है, कोई भी कार्य मिलता है, तो उसको आप किस तरीके से मैनेज करते हैं, या फिर आपका होमवर्क मिलता है, जैसे आप लोगों का जो, जब आप स्कूल में थे तो आपको जो विंटर वेकेशन या समर वेकेशन में जो आपको होमवर्क मिलता था, तो आप अपने टाइम के साथ उस होमवर्क को कैसे मैनेज करके कंप्लीट करते थे। उसमें कुछ प्रोजेक्ट वर्क भी होता था, बहुत सारी चीज़ें होती थी, तो उसको मैनेज करना ही एक तरह से आर्ट एंड कला है। कुछ स्टूडेंट नहीं कर पाते थे तो उनका क्या है, वो दिखता था कि वो management स्किल में वो अच्छे नहीं हैं। तो जो लोग management स्किल में अच्छे होते हैं वो ग्रुप में डिसीजन मेकिंग में हर चीज़ में वो इफ़ेक्टिव होते हैं। तो आगे हम इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इसको लाइब्रेरी साइंस से रिलेट करके बताएं तो हर जगह management की बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, चाहे वो बुक सिलेक्शन से हो गया, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल में हो गया, या फिर जो भी हमारे स्टाफ है उनको मैनेज करना हो गया, बुक को मैनेज करना हो गया, सीरियल मैनेज करना हो गया, पब्लिकेशन मैनेज, पब्लिकेशन हाउस से कौन से कहाँ से लेना है, हर चीज़ मतलब ऑर्डर करना, वीडिंग करना, everything is related to management. तो यहाँ पे लाइब्रेरी साइंस में बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे management का कंसेप्ट। तो ये वाला जो, इसीलिए इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है ताकि आपको समझ में आए चीज़ों को। तो यहाँ पे कंसेप्ट ऑफ management की बात करें तो यहाँ पे वेरियस डेफिनेशन दिया गया है टर्म में जो कि management है उसका, पर यहाँ पे जो डिफरेंट थिंग जो है फॉर डिफरेंट पीपल के लिए अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग हो सकता है। Management की अगर हम बात करें तो the term is derive from the verb which can mean और ऑर्गेनाइज, टू कंट्रोल और टू हैंडल। इसका मतलब क्या होता है, तो management का मतलब होता है कि किसी चीज़ को ऑर्गेनाइज करना, कंट्रोल करना, हैंडल करना, कैरी आउट करना, उस चीज़ को अच्छे से परफॉर्म करना। तो उसी चीज़ में यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं, जैसे कि it can be use to refer to the following aspect. हम इन एस्पेक्ट में management को समझ सकते हैं, जैसे कि ऑक्यूपेशनल ग्रुप। अगर किसी ऑक्यूपेशनल ग्रुप में है तो उस कार्य को आप किस तरीके से मैनेज करते हैं is also a part of management. Like if you are a, if you are a librarian, how you manage your, I mean library work. अगर आप सीरियल, आपको काम दे दिया गया है वीडिंग का या फिर आपको दे दिया गया है सीरियल मैनेजमेंट का, तो किस तरीके से आप चीज़ों को मैनेज करते हैं, तो आपका परफॉर्मेंस ऑक्यूपेशनल जो ग्रुप में है वो आपका मैनेजमेंट वहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे इंडिविजुअल की बात करें तो who can perform managerial function और is a part of a group individual in the management function. अगर आप ऑक्यूपेशन में नहीं है, एज ए इंडिविजुअल हैं, तो चीज़ों को आप कैसे मैनेज करते हैं, this is also a part of management. तो यहाँ पे आप चीज़ों को देख सकते हैं। फिर यहाँ पे एकेडमिक discipline आ जाता है। यहाँ पे भी management का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है management अपने आप में, जैसे नॉलेज हो गया, स्किल हो गया, इन सब का management करना is also part of management. तो और a process that involve performing a series of specific type of activity और अ फंक्शन। प्रोसेस में क्या होता है कि एक मतलब सीरीज़ ऑफ एक्टिविटी चल रही होती है, उनको आप कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, उस उन एक्टिविटीज़ को, उन फंक्शन को is also come under management. तो ये सारी चीज़ें आपको management, I hope आप लोगों को अभी क्लियर हो गया होगा बहुत अच्छे से। तो चलते हैं, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेना, उन्हीं को मतलब डिटेल में बताया गया है। हम आपको एक मतलब अच्छा सा ओवरव्यू दे रहे हैं चीज़ों को लेकर, ताकि आप जब खुद से पढ़े पढ़ने बैठे, हालांकि आपको तो ज़रूरत नहीं है, जो हम बता रहे हैं वो इनफ है, बट फिर भी आपको हम बोलेंगे कि आप अपने लेवल पे भी स्टडी करें। तो उसके बाद हम आते हैं हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव पे। तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की बात करें management का, तो ये कोई न्यू कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि management है ये बहुत टाइम से चलता आ रहा है। जब जो ह्यूमन है वो इवॉल्व होना शुरू हुआ, तभी से management की जो कॉन्सेप्ट थी धीरे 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 मैन जो मैनकाइंड है वो समझते गए और उसको अपनी डे टू डे लाइफ में उसको यूज़ करते गए। तो management जो है वो कोई नया नया कंसेप्ट नहीं है, बट क्योंकि उसका as a discipline, as a subject नया इसको बनाया, इंट्रोड्यूस किया गया, क्योंकि जो ह्यूमन थे उन्होंने study and all those thing के द्वारा इस चीज़ को मतलब स्थापित किया, तब जाके लोगों को मतलब एज अ पर्सन हमें लगता है कि ये नया कॉन्सेप्ट है, but this is not a new concept, it's a very old concept. ये जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है ये इसमें यही बात की गई है इस चीज़ के बारे में, management के बारे में कि कहाँ से कैसे डेवलप हुआ। जैसे earlier example of development and use of management की बात करें तो यहाँ पे प्रिंसिपल जो है वो रिकॉर्डेड इन इजिप्ट में रिकॉर्ड हुआ था early in two ninety, two thousand nine hundred B C में इसको सबसे पहले वहाँ पे देखा गया था। तो ये कुछ management की चीज़ें हैं, जैसे management idea were also develop in China, Greece, Rome, Roman Empire in the Middle Age. तो ये सारी चीज़ें मतलब आपको देखने को मिलेंगी। हालांकि ये मैं आएगा नहीं आपके एग्ज़ाम में, जो ज़्यादातर मतलब इम्पोर्टेंट है वही मतलब चीज़ें आती हैं। ये ऐसा थेरी मतलब आएगा, जैसे कि यहाँ पे हो गया theories of in management. तो यहाँ पे theories of management, बहुत सारी theories in management है। तो यहाँ पे देखिए, the mention in the introduction and the historical perspective, management theories in the early period were not really theories. जो स्टार्टिंग में जो थे वो एक्चुअली वो थेरीज नहीं थे, जो थेरी दी है वो थेरी एक्चुअली स्टार्टिंग में नहीं थे, but some discrete practice and experiences, वो कुछ ऐसे प्रैक्टिस थे और कुछ ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस थे जो फर्दर जाके डेवलप होते गए and now we call it as a management. For that matter, management theories in the present uh, centu- uh, century uh, are also not totally free from certain problem. अगर आज की ही प्रेजेंट सोसाइटी की बात करें तो यहाँ पे भी कुछ सर्टन प्रॉब्लम है जो कि उन दिक्कतों से अभी भी उभरी नहीं है। To become a theory and experience and practice need to undergo several modification. अगर हमें इसको थेरी बनाना है तो जो भी हम प्रैक्टिस, जो भी हम एक्सपीरियंस करते हैं उसको बहुत ही मतलब मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है, बहुत सारे उसमें चेंजेस करने की ज़रूरत है, सिंथेसिस एंड टेस्ट करने की ज़रूरत है, तभी जाके चीज़ों को हम अच्छे से बोल पाएंगे कि this is called a management. तो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई है। फिर यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ पे से शुरुआत होता है, जिससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। Definitely question also come from definition of management, what is management and the theory, that classification of management theories, इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पे बात करें तो देखिए, the mention earlier there are several school of thought in the management. जैसे कि पहले बताया गया था बहुत सारे स्कूल ऑफ थॉट है management में, but apart from this autocratic and autocratic and pre scientific era of the early periods, several school of management thoughts are identified and classified in several way, ways by expert. बहुत सारे एक्सपर्ट के द्वारा सेवरल स्कूल ऑफ थॉट जो कि management से रहता है उसको यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया। तो इनमें से कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे during the history of management a number of more or less separate school of management thought have emerge. अगर हम हिस्ट्री की बात करें, जब हिस्ट्री की बात करें management में, तो वहाँ पे भी बहुत सारे अलग-अलग management के जो यहाँ पे थॉट थे वो इमर्ज हुए। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे बात किया गया management from its own and classified the management theory in the following groups, और उनको कुछ फॉलोइंग ग्रुप्स में क्लासीफाई कर दिया गया, जैसे the management process school, The empirical school, the human behavioural school, the social system school, the decision theory school and the mathematical school. ये सब स्कूल में management को बांट दिया गया। Apart from this there are also certain thing which is very important जिसको हम पढ़ने वाले हैं आगे। जैसे यहाँ पे एडिंग वन मोर स्टाइल और approaches in in his own Evan decision decision eleven basic style cited by Herbert Hicks in his book. जो हर्बर्ट हिक्स थे उन्होंने इलेवन बेसिक स्टाइल बताया management का। The management of organisation again leaving the early perspective. Hicks and other classify management theory into three broad category. इसको तीन ब्रॉड कैटेगरी में management theory को क्लासीफाई गया करा गया, जिसको बोलते हैं यहाँ पे क्लासिक classical management theory, फिर neo classical management theory and modern classical management theory. तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो classical management theory को हम पढ़ेंगे इस वाले चैप्टर में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, जो कि classical management theory है, जो 1880 से 1920 के बीच में इसको दिया गया था। Classical management theory की बात करें तो consist of group of similar idea on the management of organisation that evolve in late nineteen century and early twenty century. यहाँ पे management theory जो है वो ग्रुप ऑफ सिमिलर आइडिया है, जिसमें management जो है ऑर्गेनाइजेशन का वो इवॉल्व किया गया था, आ, किया था नाइनटीन एंड ट्वेंटी सेंचुरी में। The classical school is sometime also called traditional school of management among participationer. तो यहाँ पे जो classical स्कूल है इसको कभी-कभी हम ट्रेडिशनल स्कूल भी बोलते हैं, ट्रेडिशनल स्कूल of management भी बोलते हैं। This school evolve as a result of the in industrial revolution. ये जो स्कूल है ये कैसे बना? ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के कारण ये बना। यहाँ पे आगे अग-, अगर और बात करें कि इसके बारे में, तो यहाँ पे है कि in response to the growth of large organisation and in contrast to the handicraft system that extended till then. यहाँ पे जो management की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया था और उसमें बहुत सारी चीज़ें, मतलब one after another we experience many changes in our life, undergoes our life very fast, मतलब uh, जो चेंजेस था तो उसमें जो जैसे कि यहाँ पे इंडस्ट्री, क्योंकि इंडस्ट्री है तो उसमें management की ज़रूरत है, तो वहाँ पे management की बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया। वहाँ पे हैंडीक्राफ्ट के जो चीज़ें मतलब आने लगी, फिर यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन में मतलब बहुत सारे जो हमारे management की जो एक्सपर्ट थे उनकी ज़रूरत पड़ने लगी। तो वहाँ से देखा गया कि जो management का जो कॉन्सेप्ट था अपने आप में वो बहुत ही वाइड स्प्रेड में जो इवॉल्व होने लगा। तो ये तब की बात है। फिर उसके अलावा यहाँ पे बात करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, the primary contribution to the classical school of management include. अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ प्राइमरी अगर यहाँ पे Management की बात करें जो उन्होंने दिया classical theory ने, तो फर्स्ट जो था वो था application of science to the practice of management. Science का एप्लीक मतलब अप्लाई करना practice of management में, ये सबसे पहला यहाँ पे देखा गया। फिर development of the basic management function, development किया गया मतलब निजात किया गया बेसिक management फंक्शन को। उसके अलावा articulation and application of specific principle of management. तो यहाँ पे ये जो तीन हैं जो कि कंट्रीब्यूशन देखा गया हमारा school classical school of management का। अब यहाँ पे स्टार्ट होता है हमारा साइंटिफिक management. तो साइंटिफिक management है ये फ्रे, फ्रेडरिक विंसल टेलर के द्वारा दिया गया था, जो कि 1856 से 1915 के बीच में is considered to be the father of scientific management. इनको फादर ऑफ साइंटिफिक management भी बोला जाता है। Taylor was suppose to be to in his efforts by Henry George. तो टेलर जो थे उन्होंने अपने एफर्ट्स में Henry George, Frank and Lillian Gilbreth and and Herring Harrington Emerson, इन सबको रखा था। All these discipline of Taylor's become famous in his own right. तो यहाँ पे ये सारे बहुत फेमस हो गया चीज़ें। और फिर फर्दर इन्होंने क्या किया कि four basic part of the series of idea developed by Taylor are as follow. और उन्होंने कुछ four basic series of idea दिया, डेवलपमेंट किया जो कि टेलर के द्वारा दिया गया था management में। तो वो क्या था यहाँ पे देखते हैं। फर्स्ट है यहाँ पे each person job should be broken into element and a scientific ways to perform each element should be determined. मतलब कि कहने का मतलब है यहाँ पे कि हर एक व्यक्ति जो एक लेबोरियस काम करता है उस काम को एलिमेंट में तोड़ा जाए और हर चीज़ को साइंटिफिकली मतलब नज़र से देख के और उनको डिवीज़न किया जाए। मतलब बेसिकली यहाँ पे कहने का मतलब है कि डिवीज़न ऑफ लेबर यहाँ पे उन्होंने इंट्रोड्यूस किया। अब यहाँ पे जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे आपको समझाऊँ तो अगर आप फैक्ट्री की बात करें, जैसे जहाँ पे शर्ट बनता है, जहाँ पे पैंट बनता है, जो हमारे मतलब कपड़े बनते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, पहले होता था कि एक ही पर, पर्सन सारे काम कर रहा है। शर्ट को काटने से लेकर उसको स्टिचिंग करने से लेकर उसके अंदर जो बटन है वो लगाने से लेकर या फिर और भी बहुत सारे कार्य होते हैं इसके अंदर, तो सारा एक ही पर्सन करता था। पर जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, जैसे जैसे चीज़ों को एडवांसमेंट हुआ, तो हर कार्य जो था वो डिवीज़न ऑफ लेबर के बेसिस पे बांट दिया गया। मतलब कि कोई एक व्यक्ति है वो सिर्फ काट शर्ट को काटेगा और जो दूसरा व्यक्ति है वो स्टिचिंग करेगा, तीसरा व्यक्ति उसमें जो है लेवल लगाएगा, चौथा व्यक्ति उसमें जो अनवांटेड जो धागे निकले हुए हैं उसको काट के बाहर करेगा, पांचवा व्यक्ति जो है उसमें जो आपका बटन है वो लगाएगा। तो हर व्यक्ति का अलग अलग कार्य हो गया। इससे क्या हुआ कि जो पर्सन टू पर्सन जो व्यक्ति था वो लेबोरियस फील नहीं कर रहा था और यहाँ पे डिवीज़न ऑफ लेबर के कारण जो कार्य थे वो स्पीड में होने लगे। तो ये यहाँ पे देखा गया। फिर उसके बाद सेकंड बोला गया यहाँ पे worker should be scientifically and train to do the work in the design and trained manner. जितने भी वर्कर हैं उनको साइंटिफिकली ट्रेंड किया गया जाना चाहिए एंड वर्क जो है वो डिज़ाइन ऐसे किया जा, जाना चाहिए जो ट्रेंड मैनर में हो। तो ये दूसरा उन्होंने बोला। फिर तीसरा जो था, there should be a good cooperation between management and the worker so that they can perform in the design manner. यहाँ पे है बोल रहे हैं कि जो यहाँ पे वर्कर और मैनेज management है उनके बीच में एक अच्छा अंडरस्टैंडिंग, एक अच्छा कॉरपोरेशन हो, कॉपरेशन होना चाहिए ताकि वो जो कार्य को कर रहे हैं वो अच्छे और अच्छे तरीके से कर सकें। फिर लास्ट है यहाँ पे उन्होंने बोला there should be a division of labour, जो कि पहले ही मैंने बता दिया, बिटवीन मैनेजर एंड वर्कर, उन दोनों के बीच में डिवीज़न ऑफ लेबर होना चाहिए, मतलब कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए उनके बीच में। Manager should take over the work of supervision and setting up instruction and designing to the work. जो मैनेजर का कार्य क्या होना चाहिए कि वो वर्क को सुपरवाइज करे, सेट करे चीज़ों को, इंस्ट्रक्ट करे और डिज़ाइन करे कार्य को। और worker should be free to perform the work themselves. और जो वर्कर है उसमें भी ऐसा ना कि इतना इंस्ट्रक्ट कर दे कि जो वर्कर है वो फ्रस्ट्रेट होने लगे, because he himself have some certain level of understanding कि उसको कैसे करना है, तो उसको भी फ्री होना चाहिए कि वो अपने कार्य को अपने अपने तरीके से कर सके। तो ये था साइंटिफिक management. बाकी इसमें हम नीचे चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारा आप पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने बता दी आपको। फिर लिमिटेशन ऑफ साइंटिफिक management, हर चीज़ की लिमिटेशन होती है। तो अगर आपको क्वेश्चन ऐसे आ गया साइंटिफिक management का बात का से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो आपको लिमिटेशन लिखना शुड बी मस्ट, तो आपको लिखना ही पड़ेगा वहाँ पे, तभी अच्छे नंबर मिलेंगे। तो लिमिटेशन की बात करें तो scientific management school is criticise on the following ground. बहुत सारे ग्राउंड थे जिसके बेसिस पे हम इसको हम क्रिटिसाइज कर सकते हैं, जैसे कि no man is entirely an economic man, हर जो व्यक्ति है जो काम कर रहा है वो इकोनॉमिक पर्सन नहीं हो सकता। And man behaviour is detected not only by financial need but also Other need like social need, security need and esteem need. यहाँ पे सिर्फ फाइनेंशियल को देखा गया था, बट उसके अल, अलग जो पहलू है जैसे कि सोशल नीड हो गया, सिक्योरिटी नीड हो गया या एस्टीम नीड हो गया, इन पे उन्होंने फोकस नहीं किया। तो एक तो यहाँ पे ये आता है, it may not all always be true that economic intensive are strongly enough to motivate worker. सिर्फ पैसे दे के उनको वर्क वर्कर को हम मोटिवेट नहीं कर सकते हैं, हम उनके अदर जो नीड है उसको ऊपर भी फोकस करके उनका मोटिवेशन जो है वो हम हाई कर सकते हैं। Secondly, there is too much, there is no such thing, thing as one, one best way. अगर यहाँ पे देखा जाए तो कोई भी एक त-, अच्छा तरीका नहीं है कि of doing a job so far as the component motivated are concerned and hence time and motivation study may not be entirely scientific. तो यहाँ पे चीज़ें जो है कि हर, हर वक्त जो साइंटिफिक तरीके से चीज़ों को मो-, मतलब मोटिवेट नहीं किया जा सकता, चीज़ों को थोड़ा अलग नज़रिए से भी देखने का यहाँ पे होना चाहिए। तो ये कुछ यहाँ पे, अ, डिसएडवांटेजेस हैं जो कि आपको ध्यान देना पड़ेगा। फिर आते हैं यहाँ पे, अ, सेकंड पार्ट पे जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव management की बात करता है। अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव management की बात करें तो इसको किसने दिया, यहाँ पे, अ, फालर ने दिया, फोलर ने दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे management try to determine the best way to perform a job. इन्होंने ये बोला कि साइंटिफिक management क्या कर रहा था कि बेस्ट वे ऑफ जॉब को परफॉर्म करने का यहाँ पे तरीका बता रहा था। These in the administrative management explored the possibility of the ideal way to put all job together and operate an organization. कि सारे जॉब को एक जगह पे रख के एक ऑर्गेनाइजेशन में काम किया जा सके, ये एडमिनिस्ट्रेटिव management का, अ, का थॉट था। The emphasis of administrative or general management theory is a finding the best way to run an organization. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे तरीके से रन करना एडमिनिस्ट्रेटिव management का थॉट प्रोसेस बना। The school of thought is also called administrative और ट्रेडिशनल प्रिंसिपल of management. इसको ट्रेडिशनल प्रिंसिपल of management भी बोला जाता है। हेनरी फ्योल ने इसको दिया, अ फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट, जिसको हम, अ, architecture and the father of administrative management भी बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने वह-, वही सारी चीज़ें बात बताई कि कैसे जो management को है एक यूनिफाइड तरीके से हम ऑर्गेनाइज करके चल सकते हैं। Fowler develop a unified concept of management and broad administrative principle applicable to general and management. यहाँ पे देखिए बहुत सारे उन्होंने चीज़ें दी, जैसे 14 प्रिंसिपल ऑफ management दिया जो कि गाइडलाइन बना management प्रैक्टिस का। तो पहला जो था वो डिवीज़न ऑफ लेबर, कि कार्य जो है वो डिवीज़न ऑफ लेबर के बेसिस पे होना चाहिए। Not a single person can perform everything, so division of labour should be there in organization. Second है authority and responsibility.
जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कोई अथॉरिटेरियन फिगर होना चाहिए, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। Discipline should be there, क्योंकि डिसिप्लिन के बिना कोई भी कार्य नहीं होता। यून-, यूनिटी ऑफ कमांड होना चाहिए, मतलब there should be, uh, means that employ should receive order from one superior authority, तभी चीज़ें अच्छे से रन करेगी। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, डायरेक्शन भी होना चाहिए। फिर subordination of individual to organisational interest, if it is not so it result in the malfunctioning of organisation and gives rise of conflict. वहाँ पे चीज़ों को मतलब हर चीज़, अब जैसे कि वर्कर को ऐसा लगना चाहिए कि हाँ मेरे का हित में कार्य हो रहा है, I have benefit from it and ये मतलब मेरा ही कार्य है। सो इस तरीके से चीज़ें चलेंगी। हर वर्कर जो है अपने लेवल पे मतलब अंडरस्टैंडिंग दिखाएगा तो, तो ही प्रोडक्शन या जो भी चीज़ें हैं वो अच्छे से रन करेगी। फिर यहाँ पे है रेम-, रेम्यूटेशन। तो यहाँ पे रेम्यूटेशन की बात करें तो जो भी वेज, वेजेस एंड सैलरीज है वो भी उनके इक्विवेलेंट, अ, कार्य के हिसाब से देना चाहिए, ताकि उसके मन में जो वर्कर है उसके मन में कोई ऐसी भावना ना आए कि हम कार्य तो इतना कर रहे हैं पर हमें सैलरी इतना नहीं मिल रहा है। तो उस तरीके से भी उसको एक्सप्लॉयट नहीं करना चाहिए, तभी management जो है वो अच्छे से चल पाएगा। फिर यहाँ पे distribution of authority, distribution of authority मतलब हर चीज़ को, हर किसी को अपना एक डि-, अ, डिसिप्लिन होना चाहिए, अथॉरिटेरियन मतलब समझ के अपनी चीज़ों को करना चाहिए। It depend on the philosophy and the perception of individual organisation. तो ये है। फिर स्केल, अ, स्केलर चेंज की बात करें तो यहाँ पे हायर, जैसे कि एक रैंक बनना चाहिए, एक हायर सुपीरियर कोई होना चाहिए, फिर एक लोअर डिवीजन में होना चाहिए, मतलब एक हायरार्की होना चाहिए पदों का, तो ये, ये भी देखा जाता है। फिर order, equity, stability of tenure, uh, initiative and, uh, esprit de corps, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आ, फिर ये आप लोग इसको पढ़ लेना। फिर यहाँ पे हम लिमिटेशन पे चलते हैं सीधे, जो कि है यहाँ पे, अ, limitation of administrative management. Like the scientific management school, the administrative management school is also criticise on following some ground. यहाँ पे भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे हम इसको क्रिटिसाइज कर सकते हैं। तो जैसे कि for example the principle of unity of command contradict the principle of specialisation और डिवीजन ऑफ लेबर। जो प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ कमांड और स्पेशलाइजेशन और डिवीजन ऑफ लेबर, ये दोनों अपने आप में कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं चीज़ों को। तो एक तरह से ये भी एक तरह से लिमिटेशन है। फिर आगे यहाँ पे बात करें जैसे कि द प्रिंसिपल ऑफ लिमिटेशन, हाँ यहाँ पे ये हो गया। यहाँ पे fourth, the principle of specialize, specialisation is is internally inter consistent. जो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ स्पेशलाइजेशन है वो इंटरनली इंटर कंसिस्टेंट है for purpose, process and place and competing mode modes of specialization. तो ये सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो कि advantages of any mode of organization must sacrifice and advantages of other three mode, जो कि यहाँ पे देखने को मिलेगा। Secondly, these principle are based on few case study. ये जो भी प्रिंसिपल है ये कुछ केस स्टडी के ऊपर बेस है। Thirdly, these principle are stated as untraditional statement and and valid under all circumstances which is not practicable. जो भी ये प्रिंसिपल है वो अनकंडीशनल स्टेटमेंट पे वैलिड है, जो कि हर जो कि हर सर्कमस्टेंस में प्रैक्टिकली एप्लीकेबल नहीं है। Fourth, these principle result in the formation of mechanistic organizational organization structure which are in incentive to employees. तो यहाँ पे उनके साइकोलॉजिकल नीड, जो कि सोशल एंड साइकोलॉजिकल नीड है, उसके ऊपर फोकस नहीं कर रहा है चीज़ों को। तो ये आपको इनमें देखने को मिलेगा। फिर आता है, आते हैं यहाँ पे ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन पे। अगर ब्यूरोक्रेटिक की बात करें तो कोई भी जैसे कि जैसे नॉर्मल एग्जांपल लूँ तो जैसे कि आप आजकल जो पॉलिटिक्स है तो उसके अंदर बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, उनका भी एक management का कार्य होता है। जैसे कि मान लीजिए आप किसी भी स्टेट में रहते हैं, उसकी वहाँ की जो गवर्नमेंट है तो उनका जो का उनके अंदर जो भी हाई लेवल के जो ऑफिसर होते हैं उनको ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं, जो कि प्लान एंड पॉलिसी को फॉर्म फॉर्म करते हैं, उनको इम्प्लीमेंट करवाने का हर वो मुमकिन प्रयास करते हैं जिससे चीज़ों को मैनेज किया जा सके, एक स्टेट को मैनेज किया जा सके। तो ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन में यही बात की गई है। द एडवांटेजेस की बात करें यहाँ पे, advantages of bureaucracy are many folded. यहाँ पे बहुत सारे इसके एडवांटेजेस हो सकते हैं। Apart from consistent employees behaviour, it's eliminate overlapping और कॉन्फ्लिक्टिंग जॉब और duties and other behaviour and the behaviour. यहाँ पे बात किया गया है कि जो भी मतलब एम्प्लॉयज़ का बिहेवियर है, it's elimination overlapping conflicting job हो गया या ड्यूटी हो गया, इन सब में आपको देखने को मिलेगा ये सारी चीज़ें। In turn consistency and precise job definition help in avoid wasteful action and employees efficiency. यहाँ पे बात किया गया है कि प्रिसाइज जॉब डेफिनेशन की अगर बात करें तो वो क्या होगा कि उसके जितनी भी इम्प्रूव एफिशिएंसी है वो वेस्टेज ऑफ एक्शन जो है इम्प्रूव एफिशिएंसी में देख चीज़ों को फर्दर कर दिया जाएगा। तो further bureaucracy has the advantages and basing its mode of hiring and promotion on merit development.
तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। Despite the above advantages, bureaucratic organization has some significant negative and side effect. इसके कुछ सिग्निफिकेंट नेगेटिव साइड इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे है जैसे too much of red tapism and paper work not only lead to un unpleasant experience but also to efficient operation. जितने भी पेपर वर्क बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं तो उसके कारण क्या है कि उनकी एफिशिएंसी, उनके कार्य करने का जो तरीका होता है उसमें बहुत सारा दिक्कत आती है। जैसे ब्यूरोक्रेट्स जो है अपने आप में बहुत सारे डिसीजन नहीं ले सकते हैं, they need to consult the higher authority, तो वहाँ पे बहुत सारा दिक्कत आता है, पेपर वर्क बहुत करवाना पड़ता है। तो ये एक आप कह सकते हैं कि ये बहुत यहाँ पे डीमेरिट्स हैं। तो since employees are interpersonally personally and are expected to rely on rules and policies that are unwilling to. तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि जितनी प्लान एंड पॉलिसी वो निकाल रहे हैं तो पहले उनको तो पॉलिटिकली जो भी रूल एंड रेगुलेशन है उनके अंडर में ही कार्य करना पड़ेगा, तभी उनका जो कार्य है वो मतलब लीगल माना जाएगा। तो एफिशिएंसी यहाँ पे भी कम हो रही है, आपको देखने को मिल सकता है। और लास्ट जो कि इस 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 जो वीडियो है इसका लास्ट जो टॉपिक है वो है criticism of classical management theory. अब classical management theory के कुछ क्रिटिसिज्म है जो कि अभी हम इसको डिस्कस करेंगे और इसी के साथ हमारा ये जो लेक्चर है वो कंप्लीट हो जाएगा। Apart from the limitation and the advantages of school of classical theory discuss so far, यहाँ पे बोल रहा है कि अगर हम जितने भी लिमिटेशन, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस की बात करें, स्कूल ऑफ classical theory की बात करें, तो ये जो है far from each other, there are some general criticism on school of classical theory. यहाँ पे कुछ जनरल क्रिटिसिज्म किया गया है जो कि स्कूल ऑफ classical theory में आपको देखने को मिलेगा। The notation, the notion of rational economic person is often straightly criticise. जो एक uh, यहाँ पे uh, जो इकोनॉमिक पर्सन जो है वो स्ट्रांगली क्रिटिसाइज करता है इस चीज़ को। The assumption that people are motivated primar primarily by economic reward might might have been appropriate around, जो कि 19 एडी में देखने को मिलेगा कि एक पर्सन जो है उसको हम सिर्फ इकोनॉमिकली रिवॉर्ड दे के ही मोटिवेट कर सकते हैं। तो ये एक तरह से मतलब क्रिटिसिज्म है classical, यहाँ पे classical management theory का, क्योंकि a person nowadays can not be motivated, उसको बहुत सारे पैसे भी दे दिया जाए तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि उतने मोटिवेटेड नहीं रहते, क्योंकि उनकी अदर नीड भी आ गई, जैसे कि वहाँ पे इमोशनल नीड हो गया, यहाँ पे बिलोंगिंगनेस नीड हो गया, या फिर पर्सनल नीड हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें हो गई हैं आजकल। तो एक पर्टिकुलर चीज़ को लेके हम नहीं बोल सकते कि ये चीज़ें ऐसी रहेंगी। The principle propound by the classical theory are not vaguely scientific and thus did not stand the test of time.
तो यहाँ पे जो साइंटिफिक जो बात की गई है वो अभी प्रेजेंट डे में it's not that much relevant which is which is there in that time. They did not add up to the consistent and complete body of theory. वो पूरा ऐड नहीं करते कंसिस्टेंट या कंप्लीट बॉडी ऑफ थ्योरी की बात करें तो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कुछ बातें की गई हैं जो कि आपको जानने की ज़रूरत है। तो इसी के साथ ये जो हमारा लेक्चर है ये समाप्त होता है। और नेक्स्ट वीडियो में हम neo-classical theory से स्टार्ट करेंगे। तो I hope आप लोगों को आज का लेक्चर जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर कोई डाउट हो चैप्टर से रिलेटेड तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। और इसी तरीके से इस सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। जो भी MLIS का स्टूडेंट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और हमारे जो भी आप लोगों के फ्रेंड हो या कहीं पे भी उनको ज़रूर शेयर करें ताकि उन तक भी लेक्चर पहुंच सके। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।